नमस्कार मैं सरित्य चोद्री स्वागत करती हूँ आप सभी का राजस्तान सरकार्व वैदानता के CSI इनेशेटीव एक अक्षा में जिसका एखने पास्तिकी मूल के अंतरगता के अधर्यती वह भरती tightly संस्कृति और मध्य क्या संमंद है अब इस चप्टर के अंतरगत इसे पूरों के वीडियो में हम लोगों डिसकस किया है कि प्रियावरन किसे कहते हैं प्रियावरन प्रदूशन क्या होता है और वह किन किन कार्णों से होता है उनी में एक प्रमुक कारण उभोगतावादी संस्कृती के बारे में आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं तो बच्चों कौपी और पैन साथ में लीजिए और मेरे साथ इस चेप्टर से संबंधित नोर्स बनाईए हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उभोगतावादी संस्कृ कि प्रियावरन को किस प्रकार से प्रभाविते करती है उभोगतावादी संस्कृती को जाने उससे पहले हम लोग जानते हैं कि उभोगता का तात्प्रिय क्या होता है उभोगता किसे कहते हैं हमारे आसपास के परिवेश के अंतरगत हम अनेक प्रकार के पदार्तों को अने वस्तों का पदार्तों का चीजों का तो वहक्रिया क्या कहलाती है उपभोग कहलाती है जिसका हम प्रियोग करते हैं वह उपभोग कहलाता है अब उपभोग करने वाला व्यक्ति यानि वस्तों का पदार्तों का प्रियोग करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है उपभोगता कहल आता है हम और आप सभी उभोगता हैं जो विभिन पदार्तों का विभिन वस्तों का उभोग करते हैं जिनमें से कुछ क्रत्रिम है और कुछ प्राकर्तिक है अब इन्हीं संसादनों का हम लोग अपने जीवन के अंतरगत प्रियोग करते हैं जीवन जीने के लिए विभिन का अंबार लगाने में इन वस्तों का उपयोग करते हैं इनकी खरिदारी करते हैं तो वह है चीज कहलाती है उभोगतावादी संस्कृति यानि जब बाजारवात को प्रोचसाहित किया जाता है और एक ऐसी आर्थिक प्रक्रिया के अंतरगत वस्तों की अंधादुंद खरिद फरोग की जाती है जिनका चाहे हम प्रियोग कम करें या प्रियोग न्यून मात्रा में हो या हमारे जीवन की आवशक्ताओं के अंतरगत उसका प्रियोग नहीं हो लेकिन हम उसे अनावशक खरिद लेते हैं तो वहीं पर बाजारवादी संस्कृति या जिसके अंतरगत एक निश्चित आर्थिक प्रक्रिया के तहत विभिन वस्तों की खरीद फरोग्त की जाती है और उनका उपियोग किया जाता है अब इसे प्रोचसाहिन करने के लिए मुखे रूप से दो चीजे उत्तरदाई है एक तो जो पश्यमी सब्वेता है उसका अं करने के वास्तां में भूब जाता है कि मुझे कितनी सीमित चीजों की आश्यकता है कितनी सीमिष संसाधन毛 से मेरा काम चल सकता यह से भूल इस प्रकार से उसे इस रूप में भी नुक्सान पहुंचता है कि जो उसकी प्रकरती है जो उसको संरक्षन प्रदान करती है उसका अत्यदिक दोहन होता है प्राकरतिक संसाधनों की मात्रा सीमित है और जनसंक्या के अनुपात में या जितनी जनसंक्या प्रथी पर आवस्थ है उसके अनुपात में संसाधन आवस्थित लेकिन हम अत्यच उप्भो करने के कारण हमारे शती पहुंचाते हैं तो ऐसी इस्तितियां मनुष्य के लिए दुखदाई होती है जिसके कारण मनुष्य का जो प्रयावरण है मनुष्य का ओ्धार दो दूशित होता है ग्लोबल वामिंग हो रही है, जलवायू परिवर्तन हो रहा है, प्रत्वी का तापमान दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है, और अनेक प्रकार की मोस्मी बिमारियां होती जा रही है, जो हवा है वह इतनी जहरिली होती जा रही है कि उसमें सास लेना दुरबर होता जा रहा बाजार के अंतरगत सेल चूट बंपर धमाका ऐसे कुछ बहुत सारे लुभावने जो हमारे सामने इस्तियां उत्पन कर दी जाती है उससे जो मनुष्य भ्रमित होकर अत्यदिक सामान की खरिदारी करने लगता है को बीड ने प्रूब कर दिया है कि बहुत कम संसाधनों में ह हो सकता है ओर कोवीड ने यह भी प्रूब कर दिया है कि हम प्रकृती के अधिक मजडीक हैं तो अधिक सुख्य हैं ऑधिक स्वस्त्स प्रकृति जितने अधिक दूर है जब्ष बहुत ह earn को संसे नुदे नुक्सान हमारे प्रियावरण को हो रहा है स्वास्ते को रहा है स्वाइब स्वास्ते को हए प्रियावरण के जो अमुले संसादन है उन में प्रकर्ति स extremes करने के लिए अमुले संसादन करने तोड़ी नीम की और ब्रेश कर लिया गया स्रीमेज संसादन ब्रेश करना था और उसी के दो टुकड़े करें और फिर उससे टंग क्लीन कर ली गई जीव साप कर ली गई लेकिन आज दाज साप करने के लिए इतने अंबार लगे हैं उत्पादों के कि जिन्हें हम देखकर आ गौता वादी संस्कृति की और अग्रसित कर रही है और जो अपने प्रियावरन का दुश्मन बना रही है हमें हमारा स्वास्ते का सत्रू बना रही है तो यह सारी इस्तियां हमारे लिए बहुत ही विकट है दुखदाई है परिशानी जन्न्य हैं तो आईये हम लोग इस व दियावरन को किस प्रकार से प्रभाविते करती हैं जैसे हम लोगों ने दिसे ज्स किया कि जो उभ्भोकतावाद है यह आ recipes प्रक्रिया है जिसके अंतरगत अवस्तित जितने भी संसादन है उनका प्योग किया जाए दीक आर्थिक प्रक्रिया ठीक है इसके पास में क्या होता है वह तो उसके लिए सबसे अधिक जिम्मेदार तो है जो उद्धोगी करण है क्योंकि बड़ी फर्म स्थापित करते हैं तो यह लोग चाहते हैं कि अधिक लाप कमाया जाए तो बाजार में एक ऐसा आडंबर युक्त वातावरण प्रस्तूत किया जाता है विभिन विज्यापनो के माध्यम से कि व्यक्ति को यह मैसूस होता है कि इनके बिना तो हमारा काम ही नहीं चल सकता इस कृत्रिम वातावरण के बहलावे में व्यक्ति आ जाता है और जिसका लाप कि इनको मिलता है उद्योग पति वर्ग को मिलता है क्योंकि उसका मूल उद्देश्य क्या होता है और अग्रहाकों को लल्चाना ग्रहाकों के मन में इसके करण उने ही महसूस हो कि इन वस्तुओं के बिना हमारा काम ही नहीं चल सकता जैसे कि अब बदलेगा गेम तो बिना इसके सेवन के गेम नहीं बदल सकता तो यह सब क्या यह सब ऐसे आडंबर हैं जिनके कारण व्यक्ति इस उभोगता वादी संस्कृति की और आकर्षित होता है इन विज्यापनों दुनिया के द्वारा व्यक्ति को यह महसूस करवाया जाता है कि आपके लिए वस्तुएं हैं और यदि आप इनका उभोग नहीं करेंगे इनका प प्रश्यमी संस्कृति की चकाचोन के अंतरगत व्यक्ति इस प्रकार से प्रभावित हो जाता है कि वह देखा देखी करने के अनुसरण में अपनी प्रकर्ति से अपने जो प्रकर्तिक संस्कार है उनसे दूर हो जाता है और अपनी प्रकर्ति का शत्रु बन जाता है अब इ क्योंकि सरकार को चलाने में पिछे महुत बड़ी भूमिका होती है उद्योग पतियों की, इसी प्रकार से जो बैंक है वे भी सपोर्ट करते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, सेल, छूट, बंपर धमाका, इसके साथ इतना परसेंट फ्री, एक के साथ दो फ्री, ती प्रभावित होकर लालाइत होकर वस्तों को खरीदने लगते हैं, इसके कारण से यह सारी इस्तियां ऐसी हो जाती है, कि जो उभूकता है विन प्रलोबनों के अंतरगत फर्सकर दिवालिये पन की इस्तिती के अंतरगत आ जाता है, उसकी जेब खाली हो जाती है, आर्थिक इस्तिती कमजोर हो जाती है, तो यह सब क्यों होता है, उभूकता वादी संस्कृती का अधिक प्रभाव होने के कारण, इसी प्रकार से जो उत्ताध हम लोग खरीते हैं, उनका जीवन काल भी अब पहले की तुल्ना में कम हो गया है, 1980 के मुकाबले जो वर्तमान में उत्पाद होते हैं, उनका जीवन काल है तीन गुना कम हो गया है, पहले ऐसे कहा जाता था, पुरानी कहावत हुआ करती थी कि डादा खरीदे और पोता बढ़ते, यानि एक जो वस्तु खरीद ली जाती थी उसे पीड़ी ओधर पीड़ी का में लिया जाता था और मुख्यत है, इस प्रकार से वह एक स्ताई वस्तु होती थी, लेकिन आज जो हम सावान खरीते हैं, जो वस्तु खरीते हैं, यहां तक ही जो हमारे घर मकाम भी मनाये जाते हैं, वे भी एक पीड़ी तक के लिए ही हो गया है, इसके करना अनेक प्रकार है तो पांच के पास दस मोबाइल है, और बोत चल्दी ही व्यर्त करार कर दिया जाता है, इसके करन अपसिस्ट सामान अत्यदिक बढ़ते जा रहे हैं, और सिस्त बढ़ने से प्रकर्ति के सामने एक बहुत-बड़ा अमबार, बहुत-बढ़ा धेर लग गया है, कि इनका निस्तारण कैसे करें इसी प्रकार से हम लोग डिबावंद वस्तुओं का प्रियोग करते हैं पैकिंग और डिस्पोजल सामान का प्रियोग करते हैं तो यह भी हमारे सामने ऐसी समश्या उत्पन कर देते हैं कि इनका इस अपसिस्ट पदार्थ का निस्तारण कैसे कि जाए और यह जब निस्तारित नहीं होते हैं तो हमारी म्रदा को प्रदूशित करते हैं हमारे जल को प्रदूशित करते हैं हमारे वात्तावरन को प्रदूशित करते हैं तो इस प्रकार से जो अपसिस्ट सामान है वहभी प्रियावरन को दूशित करते हैं और अपसिस्ट साम में अनेक प्राकर्तिक संसाधन, अनेक प्राकर्तिक तत्वों का योगदान होता है, जैसे खनीज पदार्थ है, वन है, जल है, उर्जा है, आधी इसी प्रकार से जो व्यक्ति है, वानव संसाधन है, वे भी इसमें सलगन होते हैं, तो इस प्रकार से इन सारी प्रक्रियाओं क के द्वारा उत्पादों का निर्मान किया जाता है और उन्हें हमने खरीदा और थोड़े समय पश्चात बेकार करार कर दिया तो जो उसमें उड़ा लगी है यह प्राकर्तिक संसाधन लगे हैं वे तो नस्ट हो गए ऐसा हम लोग भी करते हैं कि कुछ लिखा और गलत हो गया पेज हटाया और फार की फिक दिया हम कभी इस इसको ध्यान नहीं रखते कि उस पेज के निर्मान में हमारी प्रकर्ती का कितना नुकसान हुआ है तो ऐसी इस्तितियों के अंतरगत क्या होता है कि जो प्रकर्ती है उस है इसमें हम खरिदारी अधिक करते हैं और थोड़े समय में ही उस उत्पाद को बेकार मान लेते हैं वेस्टेज मान लेते हैं उसको फेक देते हैं और जिसके अंतरगत हमारे अमुल्य प्रकर्तिक संसादनों का योगदान होता है जैसे खनीज-पदार्थ है वन है पानी है उर्जा is आधी इस प्रकार से उभ्धोकतावादी संस्कृती है हमारे प्रियावरण को धूसित करती जा रही है मानवकी श्वास्ते को प्रभावित करती जा रही है जिसके करद जलवयू परिवरतन हो रहा है इसके कारण ग्लोबल वामिंग जैसी घटनाई हो रही है तो कारण global warming जैसी घटनाई हो रही है अब उभ्भोकतावादी संस्कृति किस प्रकार से नुक्सान पहुंचाती है देखो उभ्भोकतावादी संस्कृति के अंतरगत अधिक विलासिता पूर्ण या सुविधा पूर्ण संसादनों का प्रियोग किया जाता है घर में ऐसी गाड प्रियोग किया जाता है व्यक्ति के द्वारा सिंपल से काम के लिए जा रहे हैं जहां पैदल जा सकते हैं वहां भी गाड़ी उठा कर जाते हैं तो क्या कर रहे हैं हम लोग जो हमारे अमुले खनीज है प्राकरतिक तेल है प्राकरतिक गेस है उसका उसकी अंतरगत उपभो या मुदपाद होता है उसका 20 प्रतिस्यत हिस्सा खपत किया जाता है लगाइए कि कि चोटी सी जन संक्या के दौरा कितना बड़े भूभाग कि उनका उपभूक किया जाता है इस प्रकार से कहा जा सकता है कि यदि इसी प्रकार से हम लोग संसादनों का अभोक करते रहें तो वहंदिन दूर नहीं जब हमारी प्रकर्टी प्रकृति संसादन विहील हो जाएगी प्रकर्टि के आचल में विविन प्रकार के मोति जड़ेंगे उसे विछनित हो जाएंगे प्रक्रृती प्रस्तुत कि इसी दर से प्राकर्तिक संसाधनों का हम उपयोग करते रहेंगे तो जो संसाधन है वे धर्ती से गायब हो जाएंगे और जिनके निर्मान में लाखों वर्ष लगे हैं लगबक 10 लाक वर्ष के अंतर्गती प्राकर्तिक संसाधन तैयार हुए हैं जिसके अंतर्गत कहा गया कि जो भू कार से हम लोग कोबाल्त और प्लेटीनम का खनन करते गए उपियों करते गए तो आने वाले 400 सालों के अंतरगत वह प्रत्वी से गायब हो जाएगा इसी प्रकार से जो पेट्रोल है वह मात्र उननचास यानि 49 इयर में गायब हो जाएगा हमें प्राप्त नहीं होगा आने वा साथ वर्सों में समाप्त हो जाएंगी प्रत्वी से गायब हो जाएगी और कोईला तो मात्र कुछ सालों के अंतरगत ही तो प्राकर्तिक संसादनों का अत्यदिक दोहन करने से हमारी प्रकर्ति में यह जो संसादन है वह समाप्त हो जाएंगे क्योंकि प्रकर्ति में जो संस अब जो अर्थोवर शूट्ड है वह एक मापत या एक कालपनिक पैमाना तै किया गया है प्रत्वी के संसाधनों के अनुसार की प्रत्वी के उपर जो उपल्ब्द संसाधन है वे निश्चित जनसंक्या के अनुपात में हमें प्राप्त होते हैं अब हो क्या रहा है कि जनसंक्या की भी प्रत्यासित व्रद्धी हो रही है उसी के साथ साथ जनसंक्या है वह है अत्यदिक संसाधनों का प्रियोग कर रही है उप्भोग कर रही है उसके कारण प्रकरती पर दोहरी मार पड़ रही है जनसंक्या की व्रद्धी की भी और होती जा रही है जादा होती जा रही है उसके लिए जो मानक समय निधारित किया जाता है वह जनवरी से दिसंबर तक का निधारित किया जाता है यानि जो संसाधन है जनसंक्या के लिए जनवरी महा से दिसंबर तक के लिए होते हैं और उनका उपभोग हमें किया जाता है हमार अभी जो अर्थ वर शूट डे 2012 का जो माना गया है वह अगस्त महां में था तो सोचिए कि जो बाकी जो महीने बच गए हैं उनमें हम संसाधनों का उभोग तो करेंगे ही लेकिन इन संसाधनों का जिनका हम उपयोग करें हैं वो प्रक्तिवी से एक तरह का रिंड ले रहे हैं कर्ज ले रहे हैं तो अगर यदि हमारे द्वारा प्रकर्ति को यह वापस नहीं लोट आया गया तो हम कब तक इस तरह से एक्स्ट्रा काम में लेते रहेंगे इसी मापक पेमाने को अर्थ ओवर्शूट्डे कहा जाता है जिसकी गणना 1986 से विज्ञानिकों की द्वारा की जा रही है और लगातार इसका जो महा है महिना है दिन है वे कम होते जा रहे हैं यानि हम कम समय में ही प्रकर्तिक संसाधनों का अधिक प्रियोग कर रहे हैं तो हमारे जीवन के लिए हमें जो संसाधन प्राप्त हो रहे हैं वे आने वाली पीडी को प्राप्ते नहीं होंगी महात्मा गांदी ने कहा भी है कि जिन प्रकर्तिक संसाधनों का हम उभ्भोग कर रहे हैं वो हमारे पुर्वजों की विरासत नहीं है अपितु आने वाली के सामने हम शित्थियां करेंगे प्रत्वी के ओसंसाधन विहीन कर ऐंके उन्हें देंगे को जिसका हमीजना भुगतना पड़ेगा और हमारे आने वाली जन्रेशन को भी भुगतना अब इतने सारे संसाधन हमारे द्वारा प्रियोग किए जाने के छाथ हम लोग है रघ्र है ईत में हैं बाद हम लोग तनाव ग्रस्त हों कर भी प्रकरती हैं स्टिय की गोध में जाना जाते हैं किसी किस्तल है वहां जाना चाहते हैं और उसके बाद भी हम लोग अपक्षा करतें है कि हम लोगों ने तुम्हारा इतना दोहन कर लिया उसके पश्यादी हमें तुम अब सुख दो संतोस दो शांती दो जो हमारे साधनों से हमें नहीं मिली उन ऐसो आराम के जो संसाधन है उनसे हमें प्राप्त नहीं हुई तो ऐसा कब तक होगा ऐसा कब तक हमें प्रकरती दे होती है उसमें निजाद हमें हमारी प्रकर्ति ही देती है और यदि प्रकर्ति का हम लोग शरण करेंगे प्रकर्ति को नुकसान पहुंचाएंगे प्रकर्ति को प्रदूशित करते रहेंगे तो हमारी जो मा है उसका अस्तित्व ही नहीं बचेगा और बचा हुआ चाहिए और इन जो विलासिता वाली वस्तόयँ हैं बोचीकता वादी और उप्भोक्ता वादी संस्क्रती है उसे हमें इग्नोर करना चाहिए उतने हीं अंसाधनों का उपभोग करना चाहिए उपयोग करना चाहिए खरिदारी करनी चाहिए जितनों की हमें आवश्यक्ता है और प्राकर्तिक जीवन की और हमें आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि प्रकर्ति में सुख है वह कहीं भी सुख नहीं है प्राकर्तिक जीवन सात्विक जी श्वियम जागरुक रहकर अपने परिवार को, अपने समाज को, अपने आस्पडोस को जागरुक करके, चेतना युक्त करके, सचेत करके यह संदेश प्रसारित करना चाहिए कि आओ, हम सभी मिलकर प्रकर्टी का संदक्षन करें, यह हमें सदा सरवदा देती रहती है, इसे ज उनका पालन करें, अपना दाइत्यों मान कर, अपना कर्तवय मान कर, तभी हम लोग अपनी प्रकर्ती का संदक्षन कर सकते हैं, तो इस तरह से बच्चों, इस चेप्टर के अंतरगत, हम लोगों ने प्रकर्तिक स्थितियों के बारे में, प्रियावरण के बारे में, प्रकर हो जाए जाग्रुक हो जाए और सरकारों के साथ मिलकर सक्रीय रूप से कार्य करें अपनी व्यक्तिगत जिम्मेदारी मानते हुए श्रयंते से चैतना से कंप्लेट होता है अगली वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंदित क्यूशन आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे तब तक के लिए विदा दीजिए जय हिन जय भारत